आज फिर से आपके लिए लेके आई हूँ किचन के बहुत ही मज़ेदार tips, जिसे जानकर आपका टाइम बचेगा और पैसा भी बचेगा। तो सबसे पहली टिप है, जब भी हम रोटी पकाते हैं तो चकले से निकला हुआ जो आटा होता है यहाँ वहाँ, हम जनरली इसे उठाते हैं, फेंक देते हैं या फिर कपड़े के साथ साफ़ कर लेते हैं, जिससे कपड़ा भी और गंदा हो जाता है। लेकिन मैं ऐसा नहीं करती, बल्कि रोज़ इस आटे को इस तरीके से हाथ से उठाती हूँ। और जो हमारा गैस स्टोव होता है, जहाँ पे हमने सब्ज़ी को तड़का वगैरह लगाया होता है, तो आपको पता होता है कि हर तरफ तेल के, घी के छींटे जो हैं गैस पर लगे होते हैं, जो कपड़े से साफ़ करने की वजह से कपड़ा भी थोड़ा सा गंदा हो जाता है। आटा और तेल लगने से कपड़ा जो है एकदम ग्रीसी हो जाता है, साफ़ नहीं होता है। तो ऐसा ना हो, इसके लिए मैं क्या करती हूँ, इस आटे से साफ़ करती हूँ गैस को और उसके बाद में इस तरीके से कपड़े से पोंछ लेती हूँ। ऐसा करने से जो गैस है बहुत ज़्यादा क्लीन हो जाता है, जो जनरली कपड़े से नहीं हो पाता है, और आटे का बहुत ही अच्छा यूसेज हमें आ जाता है। तो आप इस टिप को ट्राई करें, जिससे आपकी क्लीनलीनेस बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी किचन की। अगला जो टिप है वो इस तरीके का जो ग्लास है लंबा होता है या फिर कोई लंबी बॉटल होती है या कोई बर्नी होती है जिसके ऊपर का मुंह बहुत छोटा होता है, आपका हाथ उसके अंदर नहीं जा पाता है और साफ़ नहीं हो पाता है, तो ऐसी चीज़ों को साफ़ करने के लिए एक बहुत ही मज़ेदार टिप बताऊंगी आपको मैं। इस तरीके का जो स्कॉच ब्राइट होता है, स्पॉन्ज होता है या फिर और भी कोई आप यूज़ करते हैं, तो उसे आपको इस तरीके से फोक में अटकाना है और फिर इस तरीके से घुमाना है। समझ लीजिए कि अगर ये ग्लास नहीं कोई बॉटल है या फिर कोई ऐसी बर्नी है जो नीचे से तो मोटी है लेकिन ऊपर से इतनी पतली है कि आपका हाथ अंदर नहीं जा पा रहा है, तो ऐसे में फोक और इस तरीके के कूचे के हेल्प से आप बहुत ही आसानी से अपने बॉटल्स, बर्नियों को, ग्लासेस को धो पाएंगे। तो आप ये टिप को आजमाइए। अगर आपका हाथ मोटा है और ग्लास पतला है तो ऐसे में ये टिप आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। तो चलिए अब देख लेते हैं हमारी अगली टिप। हम सभी जो है फ्रिज के अंदर बहुत सारा सामान रख देते हैं और कभी-कभी रखकर भूल जाते हैं, हमें याद ही नहीं होता कि ये वाली चीज़ भी हमने फ्रिज में रखी थी और बहुत महीनों के बाद हमें याद आता है, तब तक वो चीज़ ख़राब हो चुकी होती है। तो मेरी एक आदत है, आप भी इसे आजमाइए। जितनी भी चीज़ें मैंने फ्रिज में रखी हैं उनका नाम एक पेपर पे मैं लिख के इस तरीके से फ्रिज के बगल में चिपका देती हूँ। और समझ लीजिए उसमें से कोई कोई चीज़ मेरी ख़त्म हो गई है, मैंने फ्रिज में से यूज़ कर ली है, अब नहीं है, तो उसे मैं कट करते जाती हूँ और अगर कोई नई चीज़ मैंने डाल दी है तो उसे मैं नीचे नीचे लिखते जाती हूँ। तो इससे मुझे फ्रिज को पूरा खोल के देखने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ती, मैं बस लिस्ट देखती हूँ और उस हिसाब से चीज़ों को यूज़ करने लगती हूँ। तो आप भी इस तरीके के tips को अपनाएं ताकि आपकी भी फ्रिज की चीज़ें बिल्कुल भी ख़राब ना हों। अगली जो टिप है वो ऑर्नामेंट्स को लेके है। जो नकली गहने होते हैं, मतलब जो सोने के नहीं होते, चांदी के नहीं होते, वो जब गंदे हो जाते हैं तो हम उसे साफ़ नहीं कर पाते हैं क्योंकि पानी लगने से वो ख़राब हो जाते हैं। तो पानी तो नहीं लगा सकते, पॉलिश भी नहीं करवा सकते। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा तरीका है, आप बेसन या फिर आटा कोई भी चीज़ इसके ऊपर डाल के इस तरीके से ब्रश से साफ़ कर लें।
आटा अगर आपको नया नहीं यूज़ करना है तो आप रोटी पकाने के बाद जो यहाँ वहाँ आटा फैला होता है हमारे किचन में, उसी को यूज़ करके अपने जो ऑर्नामेंट्स हैं, अपने जो नकली आपके कंगन वगैरह हैं, उसे चमका सकते हैं। आटा जो है मैल निकालने का काम करता है। बिना पानी के आप इस तरीके की जो आर्टिफिशियल ज्वेलरी है उसे चमका सकते हैं। सिर्फ आटा नहीं, जैसे कि मैंने आपको बताया बेसन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आटा जो है वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो आप भी इस तरीके से अपने गहने चमकाएँ। मेरी अगली जो टिप है वो भरवा किसी भी सब्ज़ी को बनाने को लेकर है। उसके लिए एक बहुत ही अच्छा मसाला आपको बताने वाली हूँ। चाहे आपने भिंडी बनानी हो, करेला हो, मिर्ची हो, शिमला हो या कोई भी चीज़ हो। थोड़ा सा तेल गरम करेंगे, उसमें थोड़ा मैंने खड़ा धनिया और ज़ीरा डाला है, थोड़ी सी हींग डाली है, साथ में यहाँ पे थोड़ा सा बेसन ले लिया है। बेसन बिल्कुल सूखा है, इसे इसी तरीके से हम भून लेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता और अच्छी सी खुशबू बेसन में से नहीं आने लगती। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से बेसन का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे, जैसे कि थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा मैं आमचूर डाल रही हूँ खटास के लिए, अगर आपको नहीं पसंद तो स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है, थोड़ा सा धनिया ज़ीरा पाउडर यहाँ पे ऐड किया है। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, और यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट डाली है जो कि ऑप्शनल है। अगर आपको ये मसाला बिल्कुल सूखा ही रखना है तो आप अदरक लहसुन की पेस्ट को रहने दे सकते हैं। मैंने बहुत कम तेल का इस्तेमाल किया है क्योंकि मेरा नॉन स्टिक पैन है। अगर आपका नॉन स्टिक पैन नहीं है तो आप थोड़ा ज़्यादा तेल भी डाल सकते हैं, क्योंकि जो भरवा चीज़ें होती हैं उसमें थोड़ा सा तेल तो वैसे अच्छा ही लगता है, लेकिन अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो तेल कम डालें। इसे अच्छे से भुनें। बस एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि यहाँ पे बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए। ये सूखा मसाला बना के आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। मतलब आपको जब भी कोई भरवा चीज़ बनानी है तो ज़रूरी नहीं है कि उसी वक्त तुरंत आप बेसन को भूनें और ये सारे झंझट करें। आप इस तरीके का मसाला बना के किसी एयरटाइट कंटेनर में रख सकते हैं और जब भी आपको भरवा चीज़ बनानी है उसमें डाल दें। तो चलिए देख लेते हैं कैसे करना है। आज तो मैं भरवा मिर्ची बना रही हूँ। ये जो मसाला है बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब मिर्ची को कट लगाएंगे, उसके अंदर मसाला भरेंगे। आप मसाला अपनी ज़रूरत के अनुसार भर सकते हैं, चाहे तो एकदम पूरा पैक कर दें, चाहे तो थोड़ा-थोड़ा डालें, आपको कितना पसंद है उस हिसाब से। और जो नमक मिर्च मैंने यूज़ किया था वो भी आपकी पसंद के हिसाब से, किसी किसी को एकदम करारा पसंद होता है, किसी को थोड़ा फीका, तो आप अपने स्वाद के अनुसार चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब किसी भी पैन में थोड़ा सा तेल डाल के इस तरीके से हम इसे रखेंगे और इसे गोल्डन होने तक, अल्टी पल्टी होने तक पकाएंगे। तो इसे अल्टी पल्टी करते हुए बिल्कुल गोल्डन कलर आने तक मैंने इसे पका लिया है। आप इसी मसाले को यूज़ करके भरवा करेला, भरवा बैंगन या भरवा भिंडी बना सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार लगती है। और इस मसाले को आप बहुत टाइम तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी और ये सारे tips जो आज मैंने आपके साथ शेयर किए हैं आप पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि फ्यूचर में आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching my video. You have a nice day. और अब मैं एंजॉय करती हूँ ये मज़ेदार भरवा मिर्ची।